हेलो साथियों, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से doubtnut पर। कैसे हैं मेरे सभी साथी, एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे और उसके बाद आज की चीजों को हम यहां पर डिस्कस करेंगे। तो मेरे जो भी साथी अभी मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, एक बार फटाफट से सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। उसके बाद आज की चीजों को आगे बढ़ाया जाएगा। <clears throat> तो जल्दी से अपने दूसरे सभी साथियों के बीच में इस सेशन को शेयर कर दीजिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को पता लग जाए। आज क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, डेली रहते हैं, लेकिन आज मिसलेनियस क्वेश्चन में आपको नए क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलेंगे। तो एक बार जल्दी से आ जाओ फटाफट से दोस्तों, ठीक है। यहां पर बहुत सारी चीजें हैं जो हम डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के साथ में। आ जाओ फटाफट से, चलिएगा शुरू किया जाए मामला फिर। <clears throat> ठीक है, आ जाओ। तो यहां पे गुड आफ्टरनून है, मैंने शेयर कर दिया है। आप सभी लोग भी अपने अपने टेलीग्राम में शेयर कर दो या फिर व्हाट्सएप, जहां पर भी आप लोग कर सकते हैं। दोस्तों आज है हमारा फ्राइडे और हर फ्राइडे को 50 क्वेश्चन मैं आपको स्टैटिक जीके के कराऊंगा नए वाले। जैसे कि पता है मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे हमारा टॉपिक चलता है और आज मैं करा रहा हूं आप लोगों को क्या, मिसलेनियस पार्ट, ठीक है। तो इस मिसलेनियस पार्ट में आपको आज ना बहुत अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मतलब ये मान के चलिएगा कि इसको जिसने मिस कर दिया ना एक भी क्वेश्चन, तो भैया उसका बेड़ा गर्क है, ठीक है। तो यहां पर बहुत ही सारे के सारे करंट अफेयर से रिलेटेड बहुत अच्छे क्वेश्चन है। डेली सुबह सात बजे करंट अफेयर ताजा ताजा, सात बजे करंट अफेयर, दो बजे स्टैटिक जीके, आप इसमें भूलिएगा मत। आज हमारा यहां पर जो है वो क्या है मैं आपको बता दूं शेड्यूल में, ठीक है। तो शेड्यूल में सबसे पहले तीस क्वेश्चन है हमारे। तीस क्वेश्चन जो होंगे वो बिल्कुल फ्रेश हैं, नए क्वेश्चन हैं, करंट अफेयर में आपने पढ़े होंगे हाल फिलहाल वाले में, ठीक है। और यहां पर जो हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन है वो आपके टेस्ट के तौर पे हैं, और जो ये ट्वेंटी क्वेश्चन टेस्ट के तौर पे हैं ये हमारे पुराने क्वेश्चंस हैं। पुराने क्वेश्चंस मतलब रिवीजन जो आप पढ़ चुके हो ऑलरेडी, आपका टेस्ट के तौर पे है, ठीक है। समझ गए सारी बातों को, चलिएगा। <clears throat> Thank you रक्षण बिहारी, आगे चलते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करेंगे तो फटाफट से स्टैटिक जीके के। दोस्तों गंगरेल बांध, तो आप लोगों ने कभी सुना है गंगरेल बांध का नाम? गंगरेल बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। जो हमारा गंगरेल बांध है वो भारत के किस राज्य में है? तो यहां पर हम चर्चा कर रहे हैं गंगरेल बांध की। तो गंगरेल बांध किस राज्य में है, आंसर करिएगा। गंगरेल बांध, गंगरेल बांध, गंगरेल बांध, ठीक है। तो आंसर कर दो एक बार जल्दी से। तो गंगरेल डैम हमारा कहां पर है मेरे दोस्तों, आंसर करेंगे सभी लोग, ठीक है। चलिएगा, बहुत भारी शानदार, शान मतलब बहुत बढ़िया, शानदार शानदार शानदार, ठीक है। चलिएगा, <clears throat> अगर हम बात करेंगे तो एक चीज आपसे पूछी जाए अगर ध्यान रखिएगा, जैसा गंगरेल बांध है आपके साथ में, अगर वो गंगरेल बांध के साथ में क्या पूछ ले, रविशंकर, रविशंकर मेरे दोस्तों जो हमारा रविशंकर डैम कह लो, रविशंकर डैम, अगर वो आपसे रविशंकर डैम पूछ ले या फिर आप लोगों से गंगरेल डैम पूछ ले तो एक ही बात होगी। और ये आपको कहां मिलेगा, ये मिलेगा रायपुर में। रायपुर कहां पर मिलेगा, छत्तीसगढ़ में। तो ये कहां मिलेगा, रायपुर में मिलेगा। कहां मिलेगा, रायपुर में मिलेगा। आप में से जो ज्यादातर लोग हैं वो गुजरात बता रहे हैं, लेकिन गुजरात नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो ये हमें कहां मिलेगा, रायपुर में मिलेगा। गंगरेल डैम अभी कुछ दिन पहले चर्चाओं में था, न्यूज में था, तो वहीं से ये क्वेश्चन उठ के आया है। रविशंकर डैम कह लो या गंगरेल डैम कह लो, एक ही बात है। एक रविशंकर शुक्ला हुए हैं, उनके नाम पर है ये, ठीक है। चलिएगा दोस्तों, जब मैं झारखंड की बात करता हूं तो झारखंड में आप सभी लोगों को मालूम है मुख्यमंत्री कौन है, हेमंत सोरेन है। कौन है, हेमंत सोरेन है। जब हम गुजरात के बारे में बात करते हैं तो भूपेंद्र सिंह पटेल हैं, और जब मैं राजस्थान के बारे में बात करता हूं तो अशोक गहलोत हमें यहां पे मिलेंगे राजस्थान के अंदर, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा, तो रविशंकर डैम हो गया छत्तीसगढ़ में, गंगरेल डैम हो गया, और रविशंकर शुक्ला जी के नाम पर यह डैम आपका बना हुआ है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है ध्रुव पंडोव क्रिकेट स्टेडियम। अगर कोई पूछेगा ध्रुव पंडोव क्रिकेट स्टेडियम, अभी जैसा कि आपको मालूम है कि रणजी मैच वगैरह हमारे चल रहे हैं, रणजी मैच वगैरह चल रहे हैं, तो क्रिकेट का भी बोलबाला है, खास करके लोकल वाले मामले में। तो ध्रुव पंडोव क्रिकेट स्टेडियम किसी कारण से चर्चा में रहा था, तो आंसर कर दीजिएगा मेरे दोस्तों, यहां पे फटाफट से जल्दी से याद कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहला आंसर का वेट मैं आप लोगों का बताऊंगा ही, ध्यान में रखिएगा। ध्रुव पंडोव आप लोगों का जो क्रिकेट स्टेडियम है वो कहां पर है, ठीक है। चलिएगा फटाफट से, शानदार शानदार शानदार। चलो तो दोस्तों यहां पर जब हम चर्चा करते हैं तो यहां पर आप लोगों के सामने आ जाता है, यहां पे कुछ लोग क्या कह रहे हैं, अशोक गहलोत तक ठीक था, ठीक है, साफ नहीं दिख रहा सर, मेरे ख्याल से मेरे पास साफ दिख रहा है, देखो सामने ही चल रहा है मेरे, आपके कमेंट जहां पे पढ़ रहा हूं बिल्कुल साफ दिख रहा है। आपको अपनी यूट्यूब की क्वालिटी को चेंज कर लीजिएगा, सब साफ दिखने लगेगा। तो यहां पे पंजाब और हरियाणा के बीच टक्कर देखने को मिल रही है, तो आंसर बनेगा पंजाब। क्या बनेगा? पंजाब बनेगा। दोस्तों ये ध्रुव पंडोव कौन थे? तो ध्रुव पंडोव एक रणजी क्रिकेटर थे। क्या थे? रणजी क्रिकेटर थे, मैंने आपको बता दिया था। और रणजी क्रिकेटर कहां से थे? ये पंजाब की तरफ से खेलते थे। कहां पे? पंजाब की तरफ से खेलते थे। और ये स्टेडियम पंजाब में कहां पर है? पंजाब में ये स्टेडियम आपको मिलेगा पटियाला में। कहां पर? पटियाला, ठीक है। तो पटियाला में ये स्टेडियम आप लोगों को मिलेगा, याद रखेंगे सारी चीजों के बारे में, ठीक। चलिएगा उसके बाद है दोस्तों अगला क्वेश्चन, मैं बहुत आराम से तसल्ली से पढ़ा रहा हूं, जुकाम हो रहा है मुझे तो ठीक है, याद रखिएगा। तो ये सारी की सारी चीजें हैं, ध्यान से समझेंगे। पंजाब में है, कहां पर है, रणजी क्रिकेटर थे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दीफू पास मेरे दोस्तों कहां पर है? दीफू पास, तो जब मैं दीफू पास के बारे में पढ़ूंगा तो कहां पे है दीफू दर्रा? दीफू दर्रा बता दो कहां मिलेगा? अरुणाचल में मिलेगा, हिमाचल में मिलेगा, सिक्किम में या लद्दाख में? दीफू दर्रा, ठीक है। तो यहां पे जो हमारा दीफू पास है ये आप लोगों का है, इसमें आप लोगों को बताना है दीफू दर्रा, ठीक है। तो चलिएगा मेरे दोस्तों, बहुत बढ़िया शानदार, याद रखिएगा दीफू पास, ठीक है। तो अभी आप बोलोगे कि सर अचानक से दीफू पास, तो अगर हम परसों का द हिंदू न्यूज़पेपर देखेंगे तो उसमें एक आर्टिकल वगैरह इसके बारे में था, तो इसमें क्या दिखा था, एक हमारा ना ट्राई पॉइंट है, क्या है, ट्राई पॉइंट है। ट्राई पॉइंट मतलब तीन देशों का बॉर्डर है वहां पे, एक हमारे इंडिया, एक हमारा इंडिया, दूसरा मेरे दोस्तों उनका चाइना और एक म्यांमार, ठीक है। तो ये अगर आपसे पूछेंगे कि कौन से तीन देशों का ये बॉर्डर पॉइंट है, ट्राई पॉइंट है दीफू दर्रा, तो ये इंडिया का, चाइना का, म्यांमार का। अब यहां से आप आराम से अंदाजा लगा सकते हो कि कौन से राज्य की हम यहां पे बात कर रहे हैं। तो हम जब बात कर रहे हैं मेरे दोस्तों तो बिल्कुल यहां पे हम चर्चा कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। तो कुछ लोगों ने तो देखिएगा यहां पर जो है सही बताया, लेकिन कुछ लोग जो है यहां पर गलत बता रहे हैं यार, ठीक है। तो ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है। कुछ लोगों ने यहां से देख लिया होगा ये सी ऑप्शन, ये सी ऑप्शन नहीं है मेरे भाई, ठीक है। यहां पर कुछ लोगों ने सही बताया है अरुणाचल प्रदेश, क्या है, अरुणाचल प्रदेश है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो इसका जो आंसर बनेगा वो ए आंसर बनेगा, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो जो दीफू पास है हमारा वो भारत के किस भाग में है, वो अरुणाचल प्रदेश में है। ट्राई पॉइंट है इंडिया, चाइना और म्यांमार का, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। सिक्किम, यहां देख, मतलब यहां नजर मत मारा करो यार, ये तो कुछ भी हो जाता है, कई बार चेंज करने का मेरा ध्यान ही नहीं रहता। जब मैं क्वेश्चंस बना रहा होता हूं ना तो ये चेंज करने का ध्यान ही नहीं रहता कई बार इधर ना, तो कई बार छूट जाता है जल्दी जल्दी में। तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है, एकदम पलट जाते हो, ठीक है, इतनी जल्दी तो वो भी नहीं बदलती, ठीक है। चलो आगे चलते फटाफट से अगला क्वेश्चन। दोस्तों 20 मार्च को कौन सा दिन मनाया जाता है? तो ये 20 मार्च है, 20 मार्च को कौन सा दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे है, या फिर मेरे दोस्तों नेशनल वैक्सीनेशन डे है, इंटरनल डे ऑफ हैप्पीनेस है, या वो sorry international day of happiness है, या international day of monument and sites है। अब हमारा फर्ज है कि चारों को एलिमिनेट किया जाएगा और चारों के एलिमिनेशन के बाद में हम यहां पे आंसर लगाने वाले हैं, ठीक है। तो यहां पर मेरे दोस्तों ध्यान से समझिएगा, कह रहे हैं कि इतनी जल्दी तो वो भी नहीं बदलता। वो कौन? हवा का रुख मेरे दोस्त, हवा का रुख। इतनी जल्दी तो हवा का रुख भी नहीं बदलता। आप क्या समझे? ठीक है, चलिएगा। तो 20 मार्च को हम मनाते हैं मेरे दोस्तों, ये आएगा 24 मार्च को ट्यूबरक्लोसिस डे, ठीक है। नेशनल वैक्सीनेशन डे 16 मार्च आएगा, नेशनल वैक्सीनेशन डे 16 मार्च आएगा। और मॉन्यूमेंट का डे 18 अप्रैल आ जाएगा। कब आ जाएगा? 18 अप्रैल। International day of happiness मेरे दोस्तों 20 मार्च को मनाया जाता है, याद रखेंगे, स्पैरो डे, ठीक। तो ये सारी की चीजें आपको समझनी है, इंपॉर्टेंट है, ठीक। अगला क्वेश्चन मार्क करिएगा। इस क्वेश्चन ने थोड़ी जान में जान डाली होगी क्योंकि ये क्वेश्चन जाना पहचाना था, ठीक है। तो अब अगले क्वेश्चन पे फिर आ जाओ। देखो तीन क्वेश्चन दे दिए थे, मैंने सोचा एक जाना पहचाना दे दूं कुछ, अब वापस आ जाइएगा, ठीक है। चलिएगा, यहां पर कौन सा भारतीय राज्य मेरे दोस्तों नंदी पहाड़ियों के लिए जाना जाता है? कौन सी पहाड़ियों के लिए? नंदी पहाड़ियों के लिए। तो नंदी हिल्स मेरे दोस्तों, आपको देखो पूरा मैं 30 सेकंड का टाइम दे रहा हूं, ठीक है। मैंने अपने सामने, आपके सामने नहीं है, मेरे सामने टाइमर है। तो जब हम उस टाइमर के बारे में चर्चा करते हैं तो 30 सेकंड का मैं आपको देता हूं, तो जल्दी से बता दो फटाफट से, ठीक है। तो नंदी हिल्स आप लोगों को मेरे दोस्तों कहां पे है याद रखिएगा, जल्दी से बता दे फटाफट से, ठीक है। तो नंदी हिल्स है, ठीक है, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार शानदार, ठीक है, क्या बात है। नहीं पता, कुछ लोगों को पता है। तो नंदी हिल्स कर्नाटक कुछ लोग कह रहे हैं, कर्नाटक मतलब अभी जो आंसर बना है आर्यन राज का बना है। तो दोस्तों जब हम कर्नाटक की बात करते हैं तो नंदी हिल्स आप लोगों का आंसर बिल्कुल सही बन जाता है। अगर आपसे पूछा जाएगा नंदी दुर्ग के बारे में, अब यहां से सुनिएगा, नंदी दुर्ग के बारे में अगर आपसे पूछा जाएगा तो जो हमारा नंदी दुर्ग है मेरे दोस्तों, ये नंदी दुर्ग आप लोगों का जो है 18वीं सेंचुरी का मॉन्यूमेंट है। और 18वीं सेंचुरी में नंदी दुर्ग का जो रिलेशन है वो किससे रिलेशन है? वो रिलेशन है टीपू सुल्तान से। किससे है? टीपू सुल्तान से है। एक बार एसएससी में पेपर में पूछा गया था, इसी तरह से चार दुर्ग दे रखे थे, चार लोगों के नाम थे सामने, उनका मैचिंग मैचिंग करना था, तो उसमें हमारा नंदी दुर्ग टीपू सुल्तान का नाम भी आया था। ये चीज याद रखेंगे, आंसर बनेगा कर्नाटक। तो चाहे वो नंदी हिल्स हो, नंदी पहाड़ियां हो, नंदी दुर्ग हो, टीपू सुल्तान 18वीं शताब्दी, और आप लोगों का जो आंसर है वो कर्नाटक है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों, पेंटला हरिकृष्णा किस खेल से संबंधित है बता दीजिएगा, क्वेश्चन पे पेंट कर दीजिएगा। पेंटला हरिकृष्णा, पेंटला हरिकृष्णा ये किस खेल से संबंधित है? तो जल्दी से बता देंगे, पेंटला हरिकृष्णा, ठीक है। तो पेंटला हरिकृष्णा किस खेल से संबंधित है, आंसर कर देंगे फटाफट से। बहुत ही शानदार, कुछ लोगों ने तो, अरे आंसर करो यार आप लोग, ठीक है, जल्दी से बताओ तो फटाफट से, ठीक है।
बहुत बढ़िया, शानदार शानदार शानदार, पेंटला हरिकृष्णा, ठीक है। तो यहां पर कोई भी डाउट, कैसा भी डाउट है वो आप लोग मुझे बता देंगे, ठीक। चलिएगा आगे चलते हैं। नहीं बता पाए हैं कुछ लोग, कुछ लोग तो सही आंसर कर रहे हैं। चेस, तो ये कौन से हैं? चेस के हैं, ग्रैंड मास्टर हैं। अभी क्यों नाम आया इनका? तो दोस्तों ये हमारे यंगेस्ट में आते थे, ठीक है, यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर में आते थे, लेकिन इनका रिकॉर्ड तोड़ा था किसने? गुकेश डी ने। किसने जोड़ा तोड़ा था? गुकेश डी ने इनका रिकॉर्ड तोड़ा था, याद रखिएगा, ठीक है। और अभी हाल फिलहाल में जो अपना मेगनास कार्लसन है उसको किसने हराया है? रमेश बाबू ने। कहा किसने हराया? रमेश बाबू ने। और ये कहां से बिलोंग करते हैं? गुंटूर से बिलोंग करते हैं। कहां से? गुंटूर से बिलोंग करते हैं, याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए एक बच्चा पूछ रहा है कहां से बिलोंग करते हैं? गुंटूर से बिलोंग करते हैं, ठीक है। दोस्तों समुद्रिका नौसेना संग्रहालय, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। समुद्रिका नौसेना संग्रहालय, समुद्रिका नेवल मैरीन म्यूजियम मेरे दोस्तों, ये कहां पर है? समुद्रिका, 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 ठीक है। इन्होंने डी गुकेश ने इनका रिकॉर्ड तोड़ा था, ठीक है। तो जल्दी से बता दो मेरे दोस्तों, ठीक है, यहां पर आंसर क्या बनेगा? समुद्रिका जो हमारा म्यूजियम है कहां पे मिलेगा? चले फटाफट से, शानदार शानदार शानदार, चलिएगा, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है। तो कुछ लोग तो बता पा रहे, कुछ लोग नहीं बता रहे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको टेंशन नहीं लेनी है। रमेश बाबू तक तो सही थे, यहां पे बताओ दमन में है, ओके दमन को मान लेंगे, चलो दमन माना, एक आंसर दमन आया है। दूसरा आंसर अंकित दुबे का आ रहा है और अंकित दुबे तमिलनाडु बता रहे हैं, चलो हमने तमिलनाडु भी मान लिया। अब आप आंसर ही नहीं करोगे तो किसका मानेंगे? दीपिका, दीपा सिंह कह रही है नहीं पता है सर, अंगद कह रहे हैं ए है, राम नारायण यादव भी ए बता रहे हैं, पूजा कुमारी बी बता रही है, ठीक है। वर्ल्ड में अभिमन्यु है, बिल्कुल दीपा आप सही कह रहे हैं। दोस्तों जब हम समुद्रिका नौसेना संग्रहालय के बारे में बात करेंगे, समुद्रिका नेवल म्यूजियम की बात करेंगे, तो ये हमारा अंडमान, ये हमारा कहां पे है? अंडमान जो हमारा टील हाउस है, अंडमान जो हमारा टील हाउस है वहां पे ये मिलेगा। तो ये अंडमान निकोबार में है, आंसर इसका जो होगा वो अंडमान निकोबार होगा, ठीक है। तो अंडमान निकोबार होगा, याद रखेंगे, कोई दिक्कत तो नहीं होगा। जबकि हमारा नेवल म्यूजियम कहां पे है? गोवा में है। केवल नेवल म्यूजियम कहां पे है? गोवा में है। समुद्रिका नेवल मरीन म्यूजियम ये हमारा अंडमान में पड़ने वाला है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। I think मेरे ख्याल से ये सबको समझ में आ गया है। अगले क्वेश्चन पे चल पड़ते हैं।
अगला क्वेश्चन, प्रतिष्ठित कालिदास सम्मान। मैंने कहा था तीन के बाद फिर एक आसान आएगा, तो तीन के बाद आठवां क्वेश्चन, तीन पहले थोड़े ठीक ठाक क्वेश्चन, चौथा आसान कर दिया था बीस मार्च वाला, फिर तीन आपको मिल गए। अब हम आठवें क्वेश्चन पे है, प्रतिष्ठित कालिदास सम्मान जो है ये मेरे दोस्तों प्रतिवर्ष किस राज्य द्वारा दिया जाता है कालिदास सम्मान, ठीक है। तो अब इस कालिदास सम्मान के बारे में ही बता दो भाई, ठीक है, कौन कौन यहाँ पे, अब यहाँ पे तो आप रेल्स ही बना दोगे, ठीक है, अब यहाँ पे तो आप रेल्स ही बना दोगे, तो जल्दी से बता दो फटाफट से, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत शानदार शानदार शानदार, तो बहुत बढ़िया, ठीक है। लेकिन अब इसमें मैं आपको घुमाऊंगा थोड़ा सा, मैं ये घुमाने वाला हूं, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि भैया जो हमारा कालिदास सम्मान है, खजुराहो फेस्टिवल है, सभी लोग जानते हैं। तो जो कालिदास सम्मान 2021 में किसको मिला था, किसी एक का नाम बता दीजिएगा। जो नेशनल कालिदास सम्मान है मध्य प्रदेश देता है, इसको मेरे दोस्तों किसको मिला था जल्दी से बता दीजिएगा, ठीक है। नहीं पता है मैं बता देता हूं, तो वो हमारी एंजोलिया, एंजोली, एंजोली मेरे दोस्तों ईला, एंजोली ईला मेनन को मिला था। और किसके लिए मिला था? विजुअल आर्ट्स के लिए। किसके लिए? विजुअल आर्ट्स के लिए एंजोलीला, एंजोली ईला मेनन को मिला था। ये चीज हमें ध्यान में रखनी है, जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। मध्य प्रदेश है, लेकिन जरूरी क्या है, एंजोली ईला मेनन का नाम याद रखेंगे और विजुअल आर्ट्स में इनको मिला था, ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रख लेनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बोबले पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये जो हमारा बोबले पुरस्कार है, बोबले, बोबले पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, बताओ जल्दी से। बोबले पुरस्कार, बोबले पुरस्कार किसमें दिया जाता है? बोबले नाम के जो हमारे साइंटिस्ट थे उनका नाम मेरे दोस्तों बता दीजिएगा, ठीक है। बोबले आप लोगों का ये अवार्ड है, ठीक है, तो आंसर कर दो। बोबले अवार्ड तो मैंने इतनी बार आपको पढ़ाया है, ठीक है, जल्दी से बताएंगे फटाफट से, चलेगा। तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो ध्यान से समझिएगा, सारी की सारी चीजें हैं, ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था। तो ये हमारा एग्रीकल्चर में दिया जाता है, किसमें दिया जाता है? एग्रीकल्चर में। हाँ, म्यूजिक में तानसेन वगैरह मिलता है, लेकिन यहां पर एग्रीकल्चर में यही मिलता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हरेला किस भारतीय राज्य के सबसे शुभ त्योहारों में है? हरेला। तो दोस्तों हरेला जो है वो त्योहार कहां का है? अब ये दस क्वेश्चन हो जाएंगे आप लोगों के, ठीक है। तो हरेला हरेला हरेला, ठीक है, आज मैं नंबर देखना चाह रहा हूं आपके, ठीक है। तो जब हम हरेला फेस्टिवल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, आंसर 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 कर दो, करते रहो एक बार, ठीक है, चलिएगा, ठीक है।
दोस्तों क्या हम यहां से एक और क्वेश्चन बना सकते हैं? ठीक है, तो अगर हम एक और क्वेश्चन यहां पे बना दें तो कर दें, बिल्कुल ठीक है। चलिएगा, अब इसमें ना थोड़ा सा डिटेल जानने की जरूरत है, क्योंकि रट्टा तो मारना नहीं है, और जब रट्टा मारना नहीं है तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे। ये हमारा उत्तराखंड है, क्या है ये हमारा उत्तराखंड है मेरे दोस्तों। और जो हमारा उत्तराखंड है, जब मैं उत्तराखंड के बारे में पढ़ता हूं तो आपको क्या मिलेगा, ध्यान से समझना। जब मैं उत्तराखंड के बारे में बताऊंगा आप सभी लोगों को तो आपको याद आएंगे, सबसे पहले क्या याद आएंगे, डे ऑफ ग्रीन। क्या याद आएगा, डे ऑफ ग्रीन मेरे दोस्तों, डे ऑफ ग्रीन याद आया कुछ? तो दोस्तों ये जो हरेला त्योहार है, हरेला, हरेला, हरा हरा हरा, तो ये क्या है, हरा, हरा है ना, हरा, तो हरेला, हरेला का मतलब हो गया डे ऑफ ग्रीन। तो हरेला का मतलब है डे ऑफ ग्रीन। जो हिंदू कैलेंडर का पांचवा महीना आता है, हिंदू कैलेंडर का पांचवा महीना आता है जिसको हम श्रावण मास भी कहते हैं, ठीक है, हिंदू कैलेंडर का पांचवा महीना जिसको हम श्रावण मास कहते हैं, उसमें यह मनाया जाता है। और किसके लिए मनाया जाता है? भगवान शिव और गोडेस पार्वती, भगवान शिव और आप लोगों की गोडेस जो हमारी क्या है, पार्वती है। अब मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, उत्तराखंड के अंदर हिंदू कैलेंडर के पांचवें महीने में, और हिंदू कैलेंडर का जो पांचवा महीना है मेरे दोस्तों, वो क्या कहता है, तो वो कहता है हमारा day of green, day of green, day of green, Harela Shiv और पार्वती माता के संदर्भ में ये मनाया जाता है, याद रखिएगा। और स्पेशली अगर हम बात करेंगे तो आप में से जो कुमायूं रीजन से बिलोंग करते होंगे, कोई अगर उत्तराखंड वासी मुझे देख रहा है और खास करके कुमायूं रीजन से है वो, तो वहां पर ये चीज आपको देखने को मिल जाएगी, इसमें सारी चीजें क्लियर है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से अब आपको इसमें सारी बातें पता लग गई होंगी, सारी बातें आपको इसके अंदर समझ में लग गई होगी, ठीक है। चलिएगा, अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, तेलिन कहां की कैपिटल है भाई? आसान सा क्वेश्चन आ गया ये तो। मलावी की है, डेनमार्क की, सेनेगल की, एस्टोनिया की। तो जल्दी से बता दो तेलिन कहां की कंपनी है, ओ सॉरी कंपनी नहीं है, कहां की कैपिटल है मेरे दोस्तों, आंसर करिएगा। फिर से मैं कुछ लोगों का यहां पे नाम लूंगा, अभी देख रहा हूं, ठीक है, आंसर करिएगा। फिफ्थ महीने का नाम क्या है? श्रावण मास। क्या है? श्रावण मास, ठीक है। चलिए अब इसमें बता दो जल्दी से, ठीक है, एस्टोनिया की है। आर्यन राज का आंसर मुझे सबसे पहले दिखाई दिया, ठीक है। चलिए, जिसको सावन सावन कहते हैं ना कि सावन आया रे, ठीक है, चलिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आर्यन राज का, बाकी कुछ लोगों का, रितु दुबे का, मीत का, ठीक है, किशोर चौधरी हैं, दीपा सिंह है। तो दोस्तों मलावी की राजधानी क्या है अगर मैं आपसे पूछूं तो लीलोंगवे। क्या है? लीलोंगवे, ठीक है। यहां पे डेनमार्क की क्या है? कोपेनहेगन है।
कोपेनहेगन है, ठीक है। यहां पे सेनेगल की क्या है? डाकर है, ठीक है। और एस्टोनिया की क्या है? तेलिन है। अच्छा, एस्टोनिया में पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी, कुछ दिन पहले मैंने आपको पढ़ा भी रखा है, तो वो कौन है? काजा कलस है, काजा कलस है, ठीक है। और मे बी मैं मंडे से ये वाली क्लास आपकी बंद कर दूं क्योंकि बच्चे इसमें आते नहीं हैं, तो मेरे ख्याल से ये टाइम हमारा वेस्ट होता है, ठीक है। तो इसमें बच्चे जब आते नहीं है तो मे बी मैं शायद मंडे से इस क्लास को बंद कर दूं, मे बी। बस कल कल और देखूंगा इस क्लास को, जब बच्चे अगर नहीं आएंगे तो मैं फिर बंद ही इस क्लास को कर दूंगा, ठीक है। तो ऐसा मुझे लग ही रहा है, ठीक है दोस्तों। तेलिन है, ये याद रखेंगे, ठीक है। सारी चीजें क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन आ जाइएगा, safe cities index. Safe cities index हमने पढ़ा हुआ है, तो सेफ सिटीज इंडेक्स को जारी कौन करता है बता दीजिएगा। सेफ सिटीज इंडेक्स मेरे दोस्तों जारी कौन करता है? बिल्कुल बहुत सारे बच्चे यहाँ पे जो है आ, क्या कहते हैं आंसर कर रहे हैं, ठीक है। तो सेफ सिटीज इंडेक्स मेरे दोस्तों अगर हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं तो इसको जारी करने वाला कौन कर रहा है, मतलब इसको जारी कर, कौन करता है, जल्दी से बता दो, ठीक है। तो आंसर कर दें, आंसर कर दें, आंसर कर दें जल्दी से, ठीक है। तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है। अभी इसकी रैंक जो है अगर हम नॉर्मली अगर हम चर्चा करेंगे, ठीक है, तो बिल्कुल आ जाइएगा। ओके, कुछ लोग कह रहे हैं ओके। <clears throat> अब बच्चे आते नहीं दोस्त, क्या करेंगे बताओ? बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए, अब बताओ आप 20 बच्चे 22 बच्चे आते हैं, उसमें मेरा कम से कम इन क्वेश्चंस को यार ऐसी थोड़ी ना क्वेश्चन मुझे कहीं से लिखे लिखाए मिल गए होंगे। मैं कुछ और काम करूंगा इन क्वेश्चंस के बदले, कुछ और चीजों पे सर्च करूंगा, कुछ और चीजों पे रिसर्च करूंगा, जो किताब लिख रहा हूं उस किताब को लिखने लग जाऊंगा बैठ करके। अब मैं 3 घंटे जैसे तैसे करके किताब करंट अफेयर का सेशन लेने के तुरंत बाद से ये पीपीटी में बनाने लगता हूं, बीच में क्लास और, तो अब इसमें बच्चे नहीं आते, अब इसमें क्या करा जाएगा बताओ आप खुद। अच्छा खुद सोचो, मेरी जगह आप होंगे तो क्या करेंगे भाई? कहीं आपको मेहनत में कमी है, कहीं आपको ये लग रहा है कि मैं पढ़ा नहीं रहा आप लोगों को, कहीं ये लग रहा है कि मैं बातों में ही खोया हुआ हूं, कहीं ये लग रहा है कि बार बार एक ही चीज को रिपीट करे जा रहे हैं। ऐसा तो हो ही नहीं रहा। क्लास रेगुलर हो रही है, सारी चीजें हो रही हैं, 2 बजे क्लास ले रहे हैं, अच्छी चीज भी है। अब आप सारा पढ़ने के बाद आप एग्जाम में जाओगे तो आपको खुद इसकी वैल्यू पता लग जाएगी कि इस कंटेंट की वैल्यू क्या है। आप लोगों के पेड कोर्स लेके देख लेना, ठीक है। लोग पेड कोर्स में ये सब चीजें नहीं आपको पढ़ा रहे होंगे, वही चीजें जो चली आ रही हैं वही पढ़ाते आ रहे हैं, एक ही चीज पढ़ाते आ रहे हैं, नई चीजें आपको मिल रही है। तो मैं क्या करूंगा इसमें बताओ, आप खुद सोचो मेरी जगह पर होंगे तो क्या करेंगे, ठीक है। तो दोस्त यहाँ पे क्या है, सिर्फ एक मोटिवेशन होती है ना, आप, आप अच्छा कर रहे हो, मैं आपका नाम लेता हूं, आप अंदर से मोटिवेट होते हो, तो मुझे भी तो मोटिवेशन के लिए कुछ चीजों को चाहिए होगा ना।
ठीक है, तो दोस्तों सेफ सिटीज इंडेक्स की जब हम चर्चा करते हैं तो जो हमारा सेफ सिटीज इंडेक्स है ध्यान से समझ लीजिएगा, इसके बारे में आपको मैंने पढ़ा ही रखा है। तो इसको इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट जारी करती है, ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर लंदन में है। दोस्तों ध्यान से समझिएगा, सेफ सिटी इंडेक्स में अगर हम बात करेंगे 10 दिसंबर 10 दिसंबर 2021 को एक डेटा रिलीज हुआ था कि safe city index to travel, तो उसमें हमारी मॉन्ट्रियल जो सिटी है कनाडा की वो नंबर वन थी। क्या थी? मॉन्ट्रियल सिटी। तो सेफ सिटी इंडेक्स जो हमारा मेरे दोस्तों safe city index to travel, safe city to travel में 10 दिसंबर 2021 को जो डेटा रिलीज हुआ था उसमें मॉन्ट्रियल नंबर वन थी। ये चीज आप लोगों को यहां पे ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं, इसमें ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रख ली है, ठीक है। आगे चले अगले क्वेश्चन पे आ जाइएगा। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा जो हमारा केंद्र प्राधिकरण है, क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, इंटरनेशनल, ठीक है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर, ठीक है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल जो सर्विस सेंटर है, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण है, उसका मुख्यालय कहां पर है? जिनेवा में है, नई दिल्ली में है, गांधीनगर में है या पेरिस में है, बता दीजिएगा, ठीक है। तो international financial service centre authority, इसका हेडक्वार्टर गांधीनगर में मिलेगा, गांधीनगर मतलब गुजरात में मिलेगा, याद रखिएगा, ठीक है। कहां मिलेगा? गुजरात में है, याद रखिएगा, ठीक है। तो गुजरात में है, गुजरात में है, गुजरात में है। चलिएगा आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अब एक्चुअल में क्या होता है कि मेरा भी तो एक लक्ष्य है, मेरा एक लक्ष्य ये है कि मैं 2022 के अंदर, मैं 2022 के अंदर अपने कम से कम 150 लोगों को सिलेक्शन जरूर दिलवाऊं कि इस बार 2022 में जो मेरा टारगेट है वो कितना है, लक्ष्य 150 प्लस सिलेक्शन। मतलब मेरे पढ़ाए हुए, यहां पे पढ़ाए हुए जो हमारे बच्चे हैं वो कम से कम हम 150 प्लस मेरे दोस्तों हम यहाँ पे बच्चों को पढ़ाने वाले हैं और 150 प्लस बच्चों का हम इस बार सिलेक्शन दिलवाने वाले हैं। ये मेरा खुद का टारगेट है ऐसा, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, मुंगेर गंगा ब्रिज कहां पर है? थोड़े दिन पहले मैंने बताया था, नितिन गडकरी जी ने इनॉग्रेट किया था मुंगेर गंगा ब्रिज, ठीक है। तो मुंगेर गंगा ब्रिज मेरे दोस्तों कहां पे सिचुएटेड है? ये हमारा बिहार में सिचुएटेड है। कहां पे है? बिहार में सिचुएटेड है, याद रखेंगे। कहां पे सिचुएटेड है? बिहार में सिचुएटेड है, बिहार में है, ठीक है, गंगा नदी के ऊपर है। अजी लामू, अजी लामू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? ये जो अजी लामू है ये भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है, बता दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा जल्दी से बता दो फटाफट से। अजी लामू, तो क्या आप लोग यहां पे अजीलामू के बारे में बता सकते हैं? अजीलामू, अजीलामू, अजीलामू कहां का है भैया? अजीलामू बता दो एक बार जल्दी से, ठीक है। यहां पर तो जब हम यहां पे चर्चा कर रहे हैं अजीलामू के बारे में, तो यह आपको मिलेगा कहां पे? अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा। अगर आपसे पूछा जाएगा, मेरी बात ध्यान से समझिएगा, मेरा जो क्वेश्चन है आप लोगों का वो क्या है मेरे दोस्तों? ये है सामा चकवा। क्या है? सामा चकवा। सामा चकवा ये कहां का डांस है भाई? सामा चकवा कहां का डांस है? तो सामा चकवा बिहार का डांस है। कहां का है? बिहार का डांस है सामा चकवा। और अगर मैं आगे पढ़ूंगा तो मेरे दोस्तों कली गोपाल, कौन सा है? कली गोपाल। कली गोपाल कहां का डांस है? असम का डांस है कली गोपाल। मैं आपसे पूछूंगा खेल गोपाल, तो खेल गोपाल तो आप जानते ही हो कहां का है, असम का है। और मैं पूछता हूं कैनोय, कैनोय कहां का डांस है? असम का डांस है। तो ये कैनोय भी असम का डांस है, ये खेल गोपाल भी असम का डांस है, ये काली गोपाल भी असम का डांस है, और सामा चकवा जो है ये बिहार का डांस है। दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं, बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, पूछ लूं, मना तो नहीं है, चल पूछता हूं। दोस्तों नट पूजा कहां पे है बताओ जल्दी से। नट पूजा, नट पूजा डांस कहां पे है? नट पूजा, नट पूजा डांस कहां पर है जल्दी से बताओ फटाफट से। नट पूजा डांस कहां पे है? नट पूजा डांस कहां पे है? आंसर कर दो जल्दी से, ठीक है, ठीक है, तो जल्दी से बता दो फटाफट से नट पूजा, ठीक है। तो नट पूजा जो है ये मेरे दोस्तों हमारा कहां पे है, याद कर दीजिएगा, ठीक है। तो बताओ जल्दी से फटाफट से नट पूजा, नट पूजा कहां है? नट पूजा, तो यहां पे देखो आर्यन राज कह रहे हैं नट पूजा बिहार है, किशोर चौधरी कह रहे हैं नट पूजा त्रिपुरा है, अंगद कह रहे हैं बिहार है, रक्षण बिहारी कह रहे हैं झारखंड है, ठीक है। दोस्तों ये जो नट पूजा है ये बेसिकली जो है आपका, अगर हम इसके बिलोंग की बात करेंगे, ये असम से है। कहां से है? असम से है। तो जो हमारा नट पूजा है, नट पूजा असम से है, ठीक है। कहां से है? असम से है, इसको याद रख लेना, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा। संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष का मुख्यालय कहां पर है? संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष का मुख्यालय कहां पर है? तो अगर आपसे पूछा जाएगा संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष का मुख्यालय, आप बता दीजिएगा मैड्रिड में, न्यूयॉर्क में, लोसाने में या मोनाको में। आंसर करिएगा, ठीक है। असम ओके है ना, बहुत बढ़िया, शानदार। तो याद रखिएगा सारी चीजों को, ठीक है। तो इसमें आप लोगों का मेरे दोस्तों Answer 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 answer, ठीक है, बिल्कुल चुप हो जाते कुछ लोग तो आंसर बिल्कुल मतलब जो है कर ही नहीं रहे, ठीक है। चलिएगा फटाफट से, फटाफट से, फटाफट से, चलो ठीक, आगे आ जाओ। तो दोस्तों ये हमारा जब संयुक्त राष्ट्र पूंजी कोष के बारे में चर्चा होगी लोसाने में मिलेगा। कहां मिलेगा? लोसाने में। कुछ लोग न्यूयॉर्क जा रहे थे, वही मैं देख रहा था। लोहे बैरक खारे पानी मगरमच्छ अभ्यारण्य। दोस्तों लोहे barrack salt water crocodile sanctuary, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो लोहे barrack salt water crocodile sanctuary मेरे दोस्तों याद करिएगा, ठीक है। तो याद करिएगा मेरे दोस्तों यहां पर लोहे बैरक, ठीक है, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो सेंचुरी है ये कहां मिलेगी बता दो जल्दी से। लद्दाख में, अंडमान निकोबार में, पुडुचेरी में, दमन दीव में, ठीक है। चलो जल्दी से बताओ, बिल्कुल आंसर करते रहो, गलत ही तो करोगे, कर दो। मनोज कुमार ने देखिएगा सबसे पहले अभी तक मुझे आंसर दिखा है मनोज कुमार का, और मनोज कुमार का आंसर बिल्कुल सही है, अंडमान निकोबार में। तो Lohe Barak salt water crocodile sanctuary कहां पे मिलेगा? ये अंडमान निकोबार में, पोर्ट ब्लेयर में है, याद रखेंगे कहां पे है, पोर्ट ब्लेयर में है, ठीक। चलिएगा अगला क्वेश्चन है कोल इंडिया लिमिटेड। तो मैंने आपको यह बताया था कि कोल इंडिया लिमिटेड को most dependable public sector undertaking का दर्जा मिला है। जो हमारी कोल इंडिया लिमिटेड है मोस्ट डिपेंडेबल मेरे दोस्तों किसका दर्जा मिला है? सार्वजनिक कंपनी का। तो कहां पे है कोल इंडिया? कोल इंडिया, तो कोल इंडिया का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कोलकाता में। दोस्तों बायो सीएनजी प्लांट क्या है? बायो सीएनजी जो प्लांट है आप लोगों का वो मेरे दोस्तों कहां पे है? इंदौर में। बायो सीएनजी प्लांट जो है वो हमारा इंदौर में है, इंदौर में है, इंदौर में है, याद रखिएगा। उसके बाद है राम गंगा बांध किस राज्य में स्थित है? राम गंगा बांध जो है वो मेरे दोस्तों क्या है, अगर हम बात करेंगे तो राम गंगा बांध जो है वो हमारा मेरे दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा तो कहां पर है? उत्तराखंड में है, उत्तर प्रदेश में है, बिहार में है, हिमाचल प्रदेश में है। रामगंगा बांध, ठीक है, रामगंगा बांध के बारे में बता दीजिएगा, ठीक है। तो रामगंगा बांध यूके आ गया आपका, बिल्कुल सही आंसर है। कालागढ़ उत्तर प्रदेश नहीं रक्षण, ये आएगा यूके। दोस्तों निखत जरीन का संबंध किसके साथ है, किस खेल के साथ है? निखत जरीन, तो निखत जरीन थोड़े दिन पहले चर्चा में मेरे दोस्तों आपसे पूछ लीजिएगा, निखत जरीन थोड़े दिन पहले चर्चा में आई थी, ठीक है। आंसर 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 कर दो एक बार फटाफट से, ठीक है। निखत जरीन मेरे दोस्तों, ठीक है, आंसर कर दीजिएगा फटाफट से, फटाफट से। यहां पे बहुत बढ़िया, शानदार। तो अक्सर हम बॉक्सर की बात करते हैं या वेट लिफ्टर की हम बात करते हैं, हरियाणा की तरफ को हम देखते हैं तो तेलंगाना में एक जगह पड़ती है निजामाबाद, वहां पे 26 साल की बॉक्सर हैं जिनका नाम है निखत जरीन। तो बॉक्सिंग से इनका संबंध है, याद रखेंगे बॉक्सिंग से, ठीक है। चलिएगा, कंछोत का प्राचीन त्योहार भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? मतलब ये त्योहार है कंछोत, तो कंछोत फेस्टिवल कहाँ का है? कंछोत फेस्टिवल शूटिंग नहीं था, बॉक्सिंग था, ठीक है। तो कंछोत फेस्टिवल बता दो, आंसर कर दो जल्दी से, ठीक है। चलिए, आपके जो यहाँ पे कमेंट पे तो मेरी पूरी नजर है, ठीक है, तो आंसर कर दो फटाफट से। कंछोत फेस्टिवल, मतलब मैंने तो कंछोत फेस्टिवल बहुत बार पढ़ाया है आप लोगों को, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया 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 बढ़िया, शानदार शानदार शानदार, ठीक है। तो ये है, ध्यान में रखिएगा दोस्तों। अब यहां पे सुन लो, जब हमने हरेला पढ़ लिया था, हरेला का तो आपने बता दिया था, अब आपने कंछोत भी बता दिया, तो कोई दिक्कत नहीं लग रही मुझे कमेंट में। यहाँ पे हमारा ना चिन्नाब, चिन्नाब घाटी सुना है, चिन्नाब वैली का जो एरिया है वहां पर माघ के महीने में, वो तो श्रावण के में था, माघ के महीने में, माघ का महीना जनवरी फरवरी में पड़ता है अक्सर, ठीक है। तो ये बेसिकली नाग अनुयायियों द्वारा मनाया जाता है। किसके द्वारा? नाग अनुयायियों द्वारा मनाया जाता है कंछोत का फेस्टिवल, और आंसर बनेगा जम्मू कश्मीर, बिल्कुल सही, ठीक है। उसके बाद है सलारगंज मेरे दोस्तों कहां पर है? इनमें सॉरी गलती हो गया, तेलंगाना में कौन सा संग्रहालय है? तेलंगाना में कौन सा संग्रहालय है जल्दी से बता दो फटाफट से। तेलंगाना में कौन सा संग्रहालय है? मैंने क्वेश्चन का आंसर आपको पहले ही बता दिया, ठीक है, वो आपका स्किप हो गया, ठीक है। बता दो जल्दी से कहां पर है, आंसर करिए फटाफट से, ठीक है। तो आंसर आप लोगों का जो है आ जाना चाहिए, ठीक है। अब बस इसका तो आंसर आप लोगों ने कर ही दिया, और वैसे भी आप लोगों के लिए आसान था, ठीक है। आंसर आसान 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 आसान, चलो आसान था। क्वेश्चन को चेंज करते हैं। चेंज क्या करते हैं, आपने बता दिया सलार जंग म्यूजियम, बिल्कुल सही बताया। मुझे बता दो गैस फॉरेस्ट म्यूजियम कहां पर है? गैस फॉरेस्ट म्यूजियम कहां पर है भाई? विक्टोरिया टर्मिनल भी आप बता दोगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो जो हमारा विक्टोरिया टर्मिनल है वो भी आप मेरे दोस्तों बता दोगे, कोई दिक्कत है नहीं है इसके अंदर, ठीक है। सलार जंग तो आपने कर दिया, बताओ ये गैस फॉरेस्ट म्यूजियम कहाँ है? अच्छा, शंकर इंटरनेशनल डोल म्यूजियम भी पता ही होगा, सी तो पता ही होगा ना, नई दिल्ली में है, ये पेपर में आया था ना, इसलिए कह रहा हूं। ये पिछली बार रेलवे के पेपर में तीन या चार बार रिपीट हुआ था तो मुझे लगा पता ही होगा। विक्टोरिया मेमोरियल आपने बहुत बार पढ़ा है, जानते ही हो, महाराष्ट्र में है। कहां पर है? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो गैस फॉरेस्ट म्यूजियम कहां बनेगा? ये तमिलनाडु में बनेगा। कहां बनेगा बच्चों? तमिलनाडु में बनेगा, याद रख लेना, ठीक है। तमिलनाडु आंसर बन जाएगा, ठीक है। हाँ ये तो पता ही था आप लोगों को। कुलवी फोक कहां पे भैया? कुलवी, तो कलुए के द्वारा जो कुलवी फोक डांस है, कुलवी फोक डांस बताइएगा, ठीक है। कुलवी फोक डांस, ठीक है। तो कुलवी जो हमारा फोक मेरे दोस्तों डांस है, ये कहां पर है? कुलवी फोक डांस। तो आंसर कर दीजिएगा फटाफट से कुलवी फोक डांस के बारे में, ठीक है। अच्छा, कुल्लू तो सुना ही है, उसी से कुल्लू बना दो, ठीक है। नाटी भी सुना है ना, नाटी मेरे दोस्तों, नाटी भी सुना है, नाटी, ठीक है। और आपने कुल्लू भी सुन लिया, तो जब नाटी सुन लिया तो कुल्बी भी सुनोगे। कुल्लू की घाटियों में होता है, कुल्लू की घाटियों में कुल्वी डांस, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है ऐरावती। अच्छा झोरा कहां पे? झोरा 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 कहां पे है? झोरा झोरा, तो झोरा भी जो है वो भी आपका हिमाचल में है, ठीक है। ऐरावतेश्वर मंदिर कहां पर है? ऐरावतेश्वर मंदिर कहां है? ऐरावतेश्वर मंदिर कहां है? आंसर कर दो एक बार जल्दी से। ऐरावतेश्वर जो मंदिर है वो कहां मिलेगा? ठीक है, ऐरावतेश्वर मंदिर, ठीक। ये क्वेश्चन तीस पढ़ लेना। ऐरावतेश्वर मंदिर यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है, ये कहां पे मिलेगा? तो सबको पता होना चाहिए, तमिलनाडु। कहां है? तमिलनाडु, तमिलनाडु, तमिलनाडु। झोरा भी हिमाचल था दोस्त, ठीक है, ये आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। चलिएगा उसके बाद है मारू महोत्सव, कुछ दिन पहले ही बताया था सुबह करंट अफेयर के सेशन में। मारू महोत्सव बता दो, मारू महोत्सव, ठीक है। तो मारू महोत्सव, ठीक है, ठीक है, जल्दी से बता दो फटाफट से। तो यहां पे मारू महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, जल्दी से बता दो फटाफट से, ठीक है। तो मारू महोत्सव हमारा राजस्थान में है, ठीक है, याद रखिएगा, जरूरी है। अगला क्वेश्चन है उमगोट रिवर। मेरे दोस्तों उमगोट नदी कहां पे है लोकेट? मेरे दोस्तों उमगोट नदी कहां पर है? उमगोट नदी कहां पर है मेरे दोस्तों, आंसर कर दीजिएगा। उमगोट रिवर, फिर टेस्ट शुरू होगा आप लोगों का, ठीक है। उमगोट रिवर कहां पर है, आंसर करो, आंसर आंसर आंसर, ठीक है। तो जल्दी से बता दो उमगोट रिवर, ठीक है। तो बहुत ही शानदार, अगर हम चर्चा करेंगे तो आपको मिलेगा कहां पे, मेघालय में। और एक और चीज यहां पे बन जाएगी, क्या बनेगा भाई?
ये बनेगा डावकी, डावकी डैम मेरे दोस्तों, ठीक है। तो डावकी डैम हो या उमगोट रिवर हो, अगर ये पूछेंगे तो मेघालय में मिलेंगे, ठीक है। कहां मिलेंगे? मेघालय में मिलेंगे, याद रखिएगा, जरूरी है, मार्क कर लीजिएगा। ओके, चलेंगे, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है, चलिएगा, ठीक। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। भारतीय नौसेना वायु स्टेशन आईएनएस उत्क्रोश किस स्थान पर है? ये क्वेश्चन समझ लो, जिसने नहीं किया वो अपना एक नंबर मिस करके आएगा। सिलेक्शन भाई इसी से होगा सिलेक्शन, और कम समय में पढ़ के देखो बहुत चीजें हैं, बहुत पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन कम समय में ज्यादा पढ़ करके सिलेक्शन इसी बैच से होगा, गारंटी है मेरी आप लोगों की, ठीक है। सुबह की सात बजे वाली क्लास और दो बजे वाली क्लास अगर आपने ये देख ली, आपने ये कर ली, तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। और ये क्वेश्चन आज मेरा स्क्रीनशॉट ले लो और सारी चीजें देख लो, ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जाएगा, इसको लिख लो। आईएनएस उत्क्रोश की बात कर रहा हूं, इंडियन नेवल शिप उत्क्रोश की बात कर रहा हूं। लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट अभी इसके ऊपर आप लोगों का किया गया था, और ये हमारा कहां पे? पोर्ट ब्लेयर में। कहां पे? पोर्ट ब्लेयर में, याद रख लीजिएगा, लद्दाख नहीं है, ध्यान में समझिएगा, ठीक है। तो चलिएगा आगे चलते हैं फटाफट से, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए है, कोई डाउट है मुझे बता दीजिएगा। ओके, सारी चीजें समझ में आ गई है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, ठीक। अगला क्वेश्चन आपके लिए, इनमें से किस खेल संघ का मुख्यालय हंगरी के बुदापेस्ट में स्थित है? तो हंगरी के बुदापेस्ट में किसका मुख्यालय है? जब हंगरी के बुदापेस्ट में बात करेंगे तो वेट लिफ्टिंग का है, कई बार आप लोगों को बताया हुआ है, किसका है? वेट लिफ्टिंग का है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो है वो किसके द्वारा मेरे दोस्तों आपका जारी किया जाता है? ठीक है, तो ये आप लोगों का जो जारी किया जाता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा। यदि बिहू असम से संबंधित है तो कुनवी किससे संबंधित है बता दो। यदि बिहू असम से संबंधित है तो कुनवी किससे संबंधित है, आंसर कर दीजिएगा, ठीक है। तो बिहू अगर हमारा असम से संबंधित है, हमारा जो कुनवी है वो किस स्थान से संबंधित है, आंसर कर दीजिएगा। असम से, गोवा से, तमिलनाडु से, गुजरात से, ठीक है। तो जल्दी से बता दीजिएगा फटाफट से, बहुत सारी चीजें हैं, याद रखिएगा, ठीक है।
चलिएगा, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों की जो सारी चीजें हैं वो आपको समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो कुनबी किससे है? कुनबी कुनबी कुनबी, तो दोस्तों कुनबी मिलेगा गोवा से। कहां से मिलेगा? गोवा से। कहां से? गोवा से, गोवा से, गोवा से, याद रख लीजिएगा, ठीक है। अब हम आपका टेस्ट है भाई 20 क्वेश्चन का, 30 क्वेश्चन मेरी तरफ से हो गए हैं, ठीक है। 20 क्वेश्चन आप लोगों का जो है यहां पे टेस्ट है। आ जाओ फटाफट से। कोरनोड सगमा कहां के मुख्यमंत्री हैं? कोरनोड सगमा मुख्यमंत्री कहां के हैं? आंसर करिएगा, 10 सेकंड का टाइम है। कोरनोड सगमा कहां के हैं? कोरनोड सगमा कहां के मुख्यमंत्री हैं? कोरनोड सगमा, आंसर करो। कोरनोड सगमा कहां के मुख्यमंत्री हैं? तो कोरनोड सगमा जो है मेघालय के मुख्यमंत्री हैं, आंसर कर देंगे। अगला क्वेश्चन है, कुल्लू नाटी कहां का डांस है? कुल्लू नाटी, कुल्लू नाटी कहां का डांस है? आंसर कर दो। कुल्लू नाटी पढ़े हुए क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो कुल्लू नाटी कहां है? कुल्लू से ही पता लग रहा है, हिमाचल प्रदेश का है। उसके बाद छत्तीसगढ़ के राज्यपाल कौन है? छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का नाम बता दीजिएगा एक बार जल्दी से। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का नाम फटाफट बताओ, 5 सेकंड का टाइम है, उससे ज्यादा टाइम नहीं है। ये कौन है? अनुसुईया यूके है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय सभी लोग जानते हैं, इकोरैप रिपोर्ट अभी इन्होंने दी है, 8.8% का इन्होंने जीडीपी फोरकास्ट लगाया है, याद आ गया होगा। मुंबई में हेडक्वार्टर है, अरेबियन सी के किनारे मुंबई बसा हुआ है। Simhadri super thermal power plant कल होमवर्क में भी दिया था। Simhadri super thermal power plant मैंने कल भी बताया था। सह्याद्री, सह्याद्री कहां पर है? महाराष्ट्र में है। और सिमहाद्री जो सुपर थर्मल पावर प्लांट है वो हमारा मिलेगा आंध्र प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे कब आता है? कमेंट करिएगा। वर्ल्ड हेल्थ डे कब आता है? कमेंट कर दीजिएगा। तो world health day, world health day, तो वर्ल्ड हेल्थ डे आएगा 7 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, बरकतुल्ला खान स्टेडियम कहां पे है? बरकतुल्ला खान स्टेडियम ये पढ़ा हुआ है आप लोगों का, ठीक है। तो बरकतुल्ला खान स्टेडियम कहां पर है? जब हम चर्चा करते हैं तो बरकतुल्ला खान स्टेडियम जो है वो आप लोगों का राजस्थान, केरल, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, ये हमारा मेरे दोस्तों राजस्थान है, ठीक है। भारत में मयानी पक्षी अभ्यारण्य कहां पर है? मयानी बर्ड सेंचुरी, कल बर्ड सेंचुरी पढ़ाई थी। मयानी बर्ड सेंचुरी बता दो कहां पर है? मयानी बर्ड सेंचुरी कहां मिलेगी? मयानी बर्ड सेंचुरी कहां मिलेगी? आंसर कर दो जल्दी से। मयानी पक्षी अभ्यारण्य, तो जब हम यहां पे मयानी पक्षी अभ्यारण्य के बारे में चर्चा करेंगे तो मयानी पक्षी अभ्यारण्य मेरे दोस्तों हरियाणा, पंजाब, उड़ीसा, महाराष्ट्र, तो ये मिलेगा महाराष्ट्र में। मयानी कहां मिलेगा? महाराष्ट्र में मिलेगा, महाराष्ट्र में मिलेगा। अगला क्वेश्चन है बाल फकरम नेशनल पार्क, पढ़ा चुका हूं बाल फकरम नेशनल पार्क, बता दीजिएगा बाल फकरम नेशनल पार्क कहां मिलेगा? मेघालय में मिलेगा। अगला क्वेश्चन है Raichur super thermal power station कहां पर है? Raichur, Raichur super thermal power plant, Raichur super thermal power plant कहां पर है? रायचूर, ठीक है। तो रायचूर आप लोगों का कहां मिलेगा? कर्नाटक पड़ेगा। गलती से छत्तीसगढ़ वगैरह मत लगा देना, ऑप्शन मिल गया तो। दोस्तों वैद्य रत्नम आयुर्वेद संग्रहालय, वैद्य रत्नम आयुर्वेद संग्रहालय, वैद्य रत्नम आयुर्वेद संग्रहालय कहां है? वैद्य रत्नम आयुर्वेद संग्रहालय कहां पर है? तो ये हमारा केरला है। उसके बाद है रोजर फेडरर किस गेम से है? रोजर फेडरर, रोजर फेडरर का गेम बता दीजिएगा, गेम बता दीजिएगा रोजर फेडरर का। तो गेम है मेरे दोस्तों, सभी को पता है, टेनिस है। खोरिया डांस कहां का है? खोरिया, खोरिया नृत्य कहां का है? खोरिया, ठीक है। तो खोरिया मिजोरम, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तो जब हम खोरिया की बात करते हैं हरियाणा में जाते हैं। जब हम धप की बात करेंगे हरियाणा में जाएंगे, धमाल की बात करेंगे हरियाणा में जाएंगे, मेरे दोस्तों लूर की बात करेंगे तो हरियाणा में जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है बियॉन्ड द ड्रीम गर्ल किसके द्वारा लिखी गई है? हेमा मालिनी की किताब है beyond the dream girl, Ram Kamal Mukherjee, बस यहीं रुक जाओ, इन्हीं के द्वारा लिखी गई है, Ram Kamal Mukherjee, beyond the dream girl मेरे दोस्तों कौन? आपकी जो है हेमा मालिनी, ठीक है, आपकी या धर्मेंद्र की एक ही बात है। भरकोट हवाई अड्डा कहां पर है? भरकोट हवाई अड्डा, भरकोट हवाई अड्डा कहां पे है? भरकोट एयरपोर्ट कहां मिलेगा? तो जब हम भरकोट एयरपोर्ट के बारे में चर्चा करेंगे तो ये हमारा उत्तराखंड में मिलेगा। जोली ग्रांट नाम सुना होगा, जोली ग्रांट भी वहीं पर है। दोस्तों इटली का राष्ट्रीय खेल क्या है? Italy, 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 Italy dosa. Rome मेरे दोस्तों, मारियो ड्रैगी यहां के प्रधानमंत्री हैं। इटली का जो नेशनल गेम है वो है फुटबॉल, फुटबॉल गेम है इटली का, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, वास्तविक नियंत्रण रेखा किन दो देशों के बीच की है? एलओसी मेरे दोस्त, sorry LAC, line of actual control, तो line of actual control India China के बीच की है। बॉबले पुरस्कार आज ही पढ़ाया था मैंने, बॉबले पुरस्कार एग्रीकल्चर में दिया जाता है, ठीक है। और आईसीएओ का हेडक्वार्टर इंटरनेशनल सिविल ऑर्गेनाइजेशन मेरे दोस्तों मॉन्ट्रियल में है, सात दिसंबर को दिन मनाते हैं। कल का होमवर्क था, लुप्त प्राय बाघों के संरक्षण की परियोजना का नाम क्या है? तो नाम है मेरे दोस्तों प्रोजेक्ट टाइगर। क्या है? प्रोजेक्ट टाइगर है। कल ये होमवर्क था आप लोगों का। और आज का है Simhadri super thermal power plant, दोबारा पूछ रहा हूं, इसका आंसर आप लोग जो है मुझे वहां पे कर दोगे, कमेंट बॉक्स में कर देंगे, ठीक है। Simhadri super thermal power station सुबह सात बजे करंट अफेयर ताजा ताजा। और doubtnut एसएससी जो चैनल है इसका टेलीग्राम चैनल भी है, यूट्यूब चैनल भी है, लाइक शेयर सब्सक्राइब आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं अगर आपकी इच्छा है, आपको लगा होगा कि सही में पसंद आ रही है चीजें तो कर सकते हैं। मिलते हैं फिर मेरे दोस्तों, उतना फास्ट आंसर भी नहीं दे पाते। हाँ जी रूबी यादव, टाइम का थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। ये लास्ट के बीस क्वेश्चन जो थे फास्ट में ही जाते हैं क्योंकि ये जस्ट एक रिवीजन है, शुरू के तीस क्वेश्चन आपके लिए नए थे। तो चलिएगा, tata bye bye, take care.